परिचाए अंकुष मुझे परिशान मत करो, मुझे पढ़ने दो तुम क्या पढ़ रही हो? मैं रसायन विज्ञान का अपना ग्रहकारे कर रही हूँ अरे, तुम गलत कर रही हो तुम क्या कर रही हो? अब ये सही है नहीं, यह दोहरा आबंद है और यह एक अलकीन है शिक्षक ने हमें एक अलाबंद और एलकेनों के बारे में बताया लेकिन उन्होंने एलकीन के बारे में नहीं बताया वो क्या है? अलकीन असंत्रिप्त हाइड्रोकाबन होते हैं और ऐसे ही एलकाइन भी होते हैं। आओ, मैं तुम्हें अलकीनों और एलकाइनों के बारे में विस्तार से बताऊंगी। उद्देशे इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। एलकीनों और एलकाइनों का वर्णन करना। नामपद्धती की IUPAC प्रणाली के अनुसार एलकीनों और एलकाइनों का नामकरन करना। एलकीनों और एलकाइनों के समावियवियों की सनचनाएं पहचानना और उन्हें लिखना। एलकीन और एलकाइन तयार करने की विधियां सीखना। एलकीनों और एलकाइनों के भौतिक तथा रासाइनिक गुर्धर्म लिखना एलकीन हाइड्रो कार्बनों का वो वर्क है जिसमें केवल कार्बन और हाइड्रो जन होते हैं एलकीनों की दो अन्ने विशेष्टाएं ये होती हैं कि वे असंत्रिप्त तथा ओलिफिन होते हैं असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बनों में दोरे या तीरे आबंद होते हैं चूंकि यौगिक हाइड्रोजन परमाणों के संदर्प में असंत्रिप्त होता है इसलिए एलकिनों में दो कार्बन परमाणों के बीच साजा अतरिक्त इलेक्ट्रोन दोरे आबंध बनाते हैं एलकिन ओलिफिन भी होते हैं क्योंकि ये क्लोरीन गैस से अभिक्रिया करने पर तेलिये द्रब बनाते हैं ये एथाइन या एथाइलीन और पेंटीन के यौकिक होते हैं दूई आबंध की सनजना एलकिनों में रासाइनिक आबंधन को सरलतम एलकिन एथीन द्वारा समझा जा सकता है एथीन अधिक जटिल अणू नहीं होता है इसमें दो कारबन परमाणों होते हैं जो परस पर दूई आबंधित होते हैं और इसके साथ इन परमाणों में से प्रतेक दो हैडोजन परमाणों से भी आबंधित होता है इससे प्रतेक कारबन परमाणों के कुल तीन आबंध बनते हैं जिससे उनका संकरण S-P-2 होता है, जोकि कार्बन परमानू चार सिग्मा आबंद बनाने के बजाए, जोकि ये बना सकता है, ये तीन सिग्मा आबंद बनाता है, इसलिए इसे अपने चार के बजाए तीन वाहे कक्षकों को ही संकरित करना होता है, ये दो S इलेक्ट्रोन तथा दो P इलेक्ट्रोनों की उप्यूग दोरा ऐसा करता है और अन्न को आपरिवर्दित रखता है नया कक्षक SP2 कक्षक कहलाता है क्यूंकि ये अपने नाम के अनुसार एक S कक्षक और दो P कक्षकों से बना होता है SP2 कक्षक में पर्माणों की सनचना त्री कोणिये समतलिये होती है ये सनचनाएं पीस संकेत के समान होती है इसमें एक ही तल में एक केंद्रिये पर्माणों तथा इसके आसपास तीन पर्माणों होते है त्रिकोणिये सम्तलिये अनुओं का प्रतेक पाश पर एक आदर्श आबंध कोण 120 डिगरी का होता है HCH आबंध कोण 117 डिगरी का होता है जो SP वर्ग संकरन वाले कार्बन के आदर्श 120 डिगरी के कोण के बहुत निकट होता है अन्य दो कौण यानी HCC के मध्धे दोनों 121.5 डिगरी के होते हैं एलकिनों की नाम पधधी सबसे लंबी सतत श्रिंखला ग्याद करें जिसमें दुई आबंध होते हैं कार्बन कार्बन की उपस्तिती दर्शाने के लिए अंद में इन का उप्योग करें श्रिंखला को इस तरह संख्यांकित करें कि कार्बन का प्रथम कार्बन की सबसे नियूनतम संभव संख्या हो प्रतिस थापियों को उसी प्रकार नाम एवं संख्याएं दें जैसा एलकेनों में किया जाता है देखें एक ब्यूटेन और इसे देखें दो मिथिल दो ब्यूटेन तथा तीन मेथिल एक ब्यूटेन एलकीन प्राकारियात्मक समोहों को एलकील तथा हैलाइट प्राकारियात्मक समोहों पर प्रात्मिक्ता दी जाती है ये यौकिक चार ब्रोमों, तीन मेथिल, एक ब्यूटेन है श्रिंकला को संख्यांकित करने पर हाइड्रोकसिल समोह को दुई आबंद पर प्रात्मिक्ता दी जाती है ये यौकिक है दो मेथिल, तीन ब्यूटेन, एक ओल यदि एक से अधिक दुई आबंद उपस्तित हों, तो प्रतेक दुई आबंद के प्रतम कार्बन की संख्या का उप्योग करते हुए तथा प्रत्यय डाइन यानि दो दुई आबंधों के लिए, ट्राइन तीन दुई आबंधों के लिए और Tetrine चार दूयाबंधों के लिए इत्यादी उप्योग करते हुए उनकी स्थिती का निर्धारण किया जाता है उधारण के लिए 1, 4, Pentadine साइकलो एलकीनों का भी इसी प्रकार से नामकरण किया जाता है साहिक्लो एलकीन को इस प्रकार संख्यांकित करें कि दुई आबंध कारबनों को संख्याएं एक और दो मिलें और प्रतम प्रतिस्थापी नियुनतम संभाव संख्या हो यदि कार्बन के दुय आबंधो में से एक पर प्रतिस्थापी है तो इसकी संखिया एक हो जाएगी इसी योगीक को देखें इसे 1-5-dimethylcyclopenten के रूप में नामित किया गया है ना कि 2-3-dimethylcyclopenten के रूप में समावयवता संदचनात्मक समावयवता सभी ऐसे एलकीन जिनमें चार या अधिक कारबन परमाणू होते हैं, संदचनात्मक समावयवता प्रदशित करते हैं. इसका आशे है कि प्रतेक आणविक सूत्र के लिए आप दो या अधिक भिन सन्रचनात्मक सूत्र बना सकते हैं। उधारण के लिए C4H8 के साथ ये तीन सन्रचनात्मक समाव्यई प्राप्त करना कठिन नहीं है। हाला कि अन्य समाव्यवी ब्यूट दो इन जया मितिये समाव्यवता भी प्रदशित करता है। जया मितिये संपक्ष, विपक्ष या सिस्ट्रांस समाव्यवता। कारबन कारबन दुयाबंद में मुक्त घूनन नहीं होता। इसकार्थ है कि अन्य के किसी स्रे पर अन्य के किसी एक ही और या एक दूसरे के विपरीत सी अच तीन समोह प्रतिबंदित होते हैं। ये सिस्ट्रांस ब्यूट्रांस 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 ब्यूट्रां एलकिनो का विर्चन एलकिनो को समानिता बीटा विलोपन अभी क्रियाओं द्वारा विर्चित किया जाता है जिसमें सन्निकट कार्बन पर्माणों पर दो पर्माणों हटाए जाते हैं जिसके परिणाम सोरूप एक दुई आबंध बनता है एलकिनो को समानिता एलकोहलों या हैलो एलकेनों से बनाय जाता है यानि एलकिल हैलाइट्स एलकोहलों के निर्जली करण त्वारा निर्जली करण अभिक्रियाओं में एल्कोहल को एक प्रबल खनिज अम्ल की उपस्थिती में गर्म करके एक एल्कोहल अणू से जल का अणू निकाला जाता है हाइड्रोजन आयन खोने वाले सनिकट कार्बन परमाणूं तथा हाइड्रोकसाइट समूह के बीच एक दुयाबंद बनता है हैलो एल्केनों से या एल्किड हैलाइडों से एल्किनों को हैलो एल्केनों यानि एल्किल हैलाइडों से प्राप्त किया जा सकता है ये हेलो एलकेन, प्राया, ब्रोमो वा आयोडों और कम समाने रूप में क्लोरो व्यूत पन्नक होते हैं। हेलो एलकेनो के विहाइड्रो हेलोजेनी करन द्वारा हेलो एलकेनो को एलकोहालिक पोटाश के साथ गर्म करने पर हाइड्रोजन हेलाइट का एक अणू लुप्त होकर एलकीन देता है। ब्रोमो एथेन एथेन देता है। वी हेलोजेनी करन विसनल डाइ हेलाइट्स जो एलकेन अडू होते हैं जिनमें दो हेलोजेन परमाणू सन्निद्ध कार्बन परमाणू पर होते हैं। जिंक से अभिक्रिया करके एलकीन बना सकते हैं। एलकाइनों से NIE या PD की उपस्थिति में 200 डिग्रीव ëंटीग्रेट पर एलकाइन का हाइड्रोजेन के साथ नियंत्रेत हाइड्रोजेनी करण करने पर संगत एलकीन प्राप्ट होता है। एथाईन हाइड्रोजेनी करण करने पर एथिन देता है। एलकीनों को एलकाइनों के हाइड्रोजिनी करन द्वारा आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। एलकीनों के भौतिक गुण धर्म भौतिक अवस्था कमरे के तापमान पर एलकीन सभी तीनों भौतिक अवस्थाओं गैस, द्रव तथा ठोस के रूप में रह सकते हैं। कमरे के तापमान पर निम्नतर, एलकीन, प्रथम तीन एलकीन, रंगहीन गैस होते हैं। जबकि अगले 14 सदस से जो 5 से 15 कारबन परमानों से बने होते हैं, वे रंगहीन द्रव रहते हैं। उच्चतर एलकीन, रंगहीन ठोस होते हैं। एथीन को छोड़कर सभी अन्ने एलकीन, रंगहीन एवं गंधहीन होते हैं। एथीन की हलकी मधुर गंध होती है। एल्किनों की अधुरुविय प्रकृती के कारण वे जल में अविलाय होते हैं, किन्तु बेंजीन, कार्बन टेट्राक्लोराइड और पेट्रोलियम इथर इत्यादी अधुरुविय विलायकों में विलाय होते हैं. घनत्व एल्किनों का घनत्व एक ग्राम प्रती मिलिलीटर से कम होता है, और इसलिए ये जल से कम घनत्व युक्त होने के कारण जल के उपर प्रत्थक परद बनाते हैं. एल्किनों का आणविक द्रव विमान बढ़ने के साथ घनत्व भी बढ़ता है. एल्किनों के कौथनांग द्रव अवस्था में अणू परस पर अधिक निकट आबध रहते हैं तथा उनके बीच दुर्बल अंत्रा अणुक आकर्शन बल होता है इसलिए वे सिस्टम में यात रिच्छिक गती कर सकते हैं जब हम द्रव को उश्मा की आपूर्टी करते हैं तो सिस्टम का तापमान बढ़ता है जिससे अड़ों की गतिज उर्जा बढ़ जाती है इसलिए अड़ों की गती बढ़ती है और उच्छित तापमान पर अड़ों के बीच आकर्शन बल घड़ जाता है कौतनांग की तरहा एलकीनों का गलनांग भी आणविक द्रविमान में बढ़ोत्री के साथ बढ़ जाता है एलकीनों के रासायनिक गुण धर्म एलकीन दुई आबंद की उपस्तिती के कारण एलकेनों की अपिक्षा अधिक अभिक्रिया शील होते हैं कारबन कारबन दुई आबंद में एक प्रबल आबंद और एक दुरबल पी आबंद होता है संकलन अभिक्रियाएं कार्बन कार्बन दुयाबंधों के पी इलेक्ट्रोन एक इलेक्ट्रोन उरागी यानि इलेक्ट्रोन की खोज करने वाली कोई स्पेशीस के लिए उपलब्द होते हैं अताहा एलकीन उत्वारा प्रदशित संकलन अभिक्रियाएं वास्तों में इलेक्ट्रोन अनुरागी संकल अभिक्रियाएं होती हैं। अभिक्रिया के क्रम में क्लोरीन, बड़ा प्रोमीन, बड़ा आयोडीन से होता है। अभिक्रिया का क्रम है। आयोडोप्रोपेन उत्पाद प्राप्त होता है। किसी असम्मिद एलकीन में हैलोजन अमलों के संकलन का ये नियम मारको निकॉफ का नियम कहलाता है। मारको निकॉफ के नियम के नुसार एलकीन सांद्र सल्फियूरी कमल में मिलकर एलकील हाइड्रोजन सल्फेट बनते हैं। उधारण के लिए एथीन एथेन सल्फियूरी कमल तथा एथिल हाइड्रोजन सल्फेट प्रदान करता है। जल का संकलन एलकीनों का निर्जली करन तनु अमलों एवं एक उत्प्रेरक की उपस्तिती में जल अणूं एलकीन अणूं में दुई आबंध पर संकलित होते हैं। उधारण के लिए एथीन और वाश्प का मिश्रण 65 वायू मंडलिये ताप और 300 डिग्री सेल्सियस ताप पान पर फॉस्फोरिक अमल तथा सिलीका परसिक गुजारें जाने पर एथेन एथनॉल देता है। ओजोन का संकलन एलकीन जब ओजोन के एकड़ों से दुई आबंध पर संकलित होता है तब ओजोनाइड बनते हैं। उधारण के लिए एथीन एथीन ओजोनाइड प्रधान करता है। संकलन बहुलकी करण वह प्रक्रिया है जिसमें एक इही इस्पिशीस की बड़ी संख्या में अड़ों परस पर संकलित हो जाते हैं। सरल अड़ों जैसे की HX, H2O इत्यादी के निर्सन के बिना और एक विशाल अड़ों बनाते हैं जो बहुलक कहलाता है। उप्युक्त उत्प्रेरकों की उपस्तिती में दाप के अंतरगत गर्म किये जाने पर एलकीनों का संकलन बहुलकी करण होता है। जब एथीन को 1000 centigrade ताप पर 1000 वायो मंडली ये ताप के अंतरगत आक्सीजन की उपस्तिती में गर्म किया जाता है तो हमें polyethene प्राब्द होता है. एलकाइन एलकाइन ऐसे हाइड्रोकारबन होते हैं जिनमें दो कारबन परमाणों के मध्धे एक त्रियाबंद होता है. एलकीनों की तरहा श्रिंकला का सरल्तम सदस से दो कारबन अडू होता है. त्रियाबंद को इंगित करने के लिए नाम के अंत में आइन लगाया जाता है. जिस प्रकार एलकीनों में दोई आबंद को इंगित करने के लिए नाम के अंत में इन लगाया जाता है. एलकाइन एलकीनों की तरह असंत्रिप्त हाइड्रोकारवन होते हैं जिनका सामाने सूत्र CnH2n-2 है ये अत्यंत आस्थाई तथा तोरित अभी क्रियाशील होते हैं उधारण के लिए एथाईन सरल्तम एलकाइन है जो अपने सामाने नाप एसिटिलीन द्वारा अधिक जाना जाता है ये एक गैस है जिसका उप्योग प्राया काटने एवं वेल्ड करने वाली टॉर्चों में इधन के रूप में किया जाता है क्यूंकि ये बहुत गर्म जौला के साथ जलती है अलकाइनो का नामकरण IUBAC पद्धती में एलकाइनो को एलकेनो के व्यूत पन्नकों के रूप में नामित किया जाता है एलकेन के नाम में लगे N को बदल कर आइन कर दिया जाता है उधारण के लिए दियेगा योगिक में तीन कारवन परमाणू है और इसलिए मूल नाम प्रोपेन है यदि प्रत्य एन को आइन से प्रतिस्थापित कर दिया जाए तो हम योगिक का IU-PAC नाम प्रोपेन के रूप में प्राप्त करते हैं यदि श्रंखला में कोई प्रतिस्थापी है तो दीरकितम श्रंखला को इस प्रकार चैनित किया जाता है कि श्रंखला में त्री आबंद हूँ. इसी प्रकार श्रंखला का नाम करण इस प्रकार किया जाता है कि त्री आबंद वाले कारबन को नियूनतम संख्या मिले. उधारन के लिए दिये का योगिक में दीर कितम श्रिंखला में पांच कार्बन परमाणू है अताहा इसका नाम पेंटाइन होगा इसे बाएं से दाएं नामित किया जाता है ताकि त्री आबंद वाले कार्बन को संख्या एक प्राप्थ हो तीसरे कार्बन परमाणू पर एक प्रतिस्थापी मैथिल समो है अताह योगिक का नाम तीन मैथिल एक पेंटाइन होगा अलकाइनो की सनचना अलकाइनो की सनचना में कार्बन परमाणू का S-P संकरण होता है कार्बन का वाहितम इलेक्ट्रोनिक विन्यास दो S वर्ग दो P वर्ग है उत्तेजी दवस्था में दो S कक्षक से एक इलेक्ट्रोन दो P में चला जाता है अताहर वो तेजी दवस्था में इलेक्ट्रोनिक विन्यास दो S एक, दो P एक्स एक, दो P वाई एक, दो P जड एक हो जाता है यहां कार्बन का S-P संकरण होता है जिससे रहखिक आकरिती एवं 180 डिग्री पर आबंध कोन के साथ दो S-P संकरित कक्षक प्राप्ट होते हैं एक S-P संकरित कक्षक अन्य कार्बन से जुड़ता है तथा अन्य हाइडोजन से जुड़ता है आता ऐसी टिलीन अणूं की सनचना रहखिक होती है समाव यवता श्रिंखला समाव यवी समान आणविक सूत्र तथा कार्बन श्रिंखला पैटरनों में भिनता जैसे की रहखिक या शाखी वाले योगिक श्रिंखला समाव यवी कहलाते हैं एक पेंटाइन, तीन, मैथिल, ब्युटाइन के लिए श्रिंखला समाव यवी है इस्थिती समाव यवी समान आणविक सूत्र तथा प्राकारियातमक समुहों की स्थितियों में अंतरवाले योगिक इस्थिती समाव्यवी कहलाते हैं एक ब्यूटाइन तथा दो ब्यूटाइन इस्थिती समावयवी हैं। प्राकारियात्मक्समोह समावयवी समान आणविक सूत्र तथा प्राकारियात्मक्समोह की प्रकृती में भिन्नता वाले यौगिक प्राकारियात्मक्समोह समावयवी कहलाते हैं। एलकाइन, साइकलो एलकीनों के लिए प्राकारियात्मक समुहू समाफ्यवी होते हैं। उधारन के लिए पेंटाइन तथा साइकलो पेंटेन प्राकारियात्मक समुहू समाफ्यवी हैं। जयामितिय समाव्यवी एलकाइनों में कारबन परमाणों के बीच आबंद कठोर होते हैं और घून नहीं कर सकते। इसलिए जयामितिय समाव्यवियों की संभावना बनती है। लेकिन क्योंकि परमाणों की दिशा निर्धारित नहीं की जा सकती। इसलिए एलकाइनों में जया मितिये समाव यवियों की कोई संभावना नहीं होती। एलकाइनों का विर्चन एलकाइनों का विर्चन एलकीनों के समान किया जाता है। मुख्य निर्मानिक अभिक्रियाओं में अणूं से समूहों या आइनों का निर्सन किया जाता है जिससे पाई आबंद बनते हैं। V-Hydro-Halogeni Current सन्निद एलकेन कारबन परमाणूं से एक हाईडोजन परमाणूं तथा एक हैलोजन परमाणूं का विलोपन कराने पर एक एलकाइन बनता है। हैलोजन परमाणूं एक ही कारबन जेमिनल डाइ हैलाइड में या सन्निद कारबनों यानि विसनल डाइ हैलाइड पर इस्थित हो सकते हैं। दूइतिये वी हाइड्रो हेलोजनी करण चरण के दौरान कुछ निश्चित दशाएं अनिवारे होती हैं, जिनमें उजतापमान तथा अत्यधीक प्रबल ख्षार की ये विलियन शामिल हैं। वी हेलोजनी करण निकटस्थ टेट्रा हेलो एलकेंस का एक औरगेनो मेटलिक अभिक्रिया में जिनक धातु के साथ वी हेलोजनी करण होने पर एलकाइन बनता है। अभिक्षा क्रित बड़े एलकाइन एक एलकिल हलाइट को एक एसी टिलाइट आयन से अभिक्रिया करा कर उत्पन्न किये जा सकते हैं, जो अभिक्षा क्रित छोटे एलकाइन से उत्पन्न होते हैं। एथाइन यानि एसी टिलीन विट्चन Ethane जिसे Acetylene के समाने नाम से जहना जाता है एक सरलतम Elkine है एतिहासिक रूप से इसे केलिशियम कारवाइट की जल से अभिक्रिया करा कर बनाया जाता था वर्तमान में Ethane को समानिता मेथन के तप अबखटन से बनाया जाता है इस अभिक्रिया में मेथिन कैस की एक धारा को एक निर्वातित कक्ष में 500 डिग्री सेंटीग्रेट तापमान पर गर्म किया जाता है अभिक्रिया से वायू को अवश्य निकाल दिया जाहिए अनिता आक्सी करण हो जाता है एलकाइनों के भातिक गुन धर्म एलकाइनों के भातिक गुन धर्म एलकीनों के समान होते हैं एलकाइन समानता अध्रुविय अडू होते हैं जिनकी ध्रुविय विलाइकों जैसे की जल आदी में विलेता कम होती है इधर तथा ऐसी टून आधी आध्रुविये विलाइकों में इनकी विलेता अधिक होती है एलकेनों तथा एलकीनों की तरहा चार या कम कारबन परमाणों वाले एलकाइन गैसिये प्रवरित्ती दर्शाते हैं प्रतिस्थापित एलकाइनों में त्री आबंधित कारबन परमाणों के बीच वैत्युत रणात्मक्ता के बीच अंतरों के कारण छोटे दूइत्रुव आघून होते हैं जो एस्पी संकरित होते हैं तथा एकल आबंधित कार्बन परमालों होते हैं, जो SP3 संकरित कार्बन परमालों जिसमें SP3 संकरित कार्बन परमालों की तुल्ना में S लक्षण अधिक होता है। ये अपने प्रकृती में अधिक वैद्धूद रणात्मक होता है। ऐसे कार्बन परमाडों के बीच आबंद में परिरामी असम्मित इलेक्ट्रोन वित्रण एक दूईत्रुव आगून को जन्म देता है। एलकाइनों के रासाइनिक गुर्धर्म दहन एलकाइन वायू या ऑक्सीजन में धुआ युक्त जुआला के साथ जलते हैं। हाइड्रोजन का संकलन हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया करके पहले एलकीन और अंत में एलकेन बनाता है। हैलोजन का संकलन अंधेरे में एलकाइन हैलोजनों यानी CL2 या BR2 से अभिक्रिया करके पहले डाई हैलोजन के और अंत में टेट्रा हैलोजन के बनाता है। ये अभिक्रिया प्रकाश या हैलोजन वाहकों की उपस्तिती में त्वरित होती है। जल का संकलन सल्फियूरिक अमल 42 प्रतिशत तथा 1 प्रतिशत मर्क्यूरिक सल्फेट की उपस्तिती में 60 डिग्री सेंटिग्रेट पर हैलकाइन का एक जल अनु में संकलित होकर LD हैट्स या की टोन देते हैं। उधारण के लिए एथाइन, एथेनौल तथा प्रोपाइन, एसिटोन देता है। बहुलकी करण एलकाइनों को गर्म करने पर उत्प्रेरक की उपस्तिती में इनका बहुलकी करण होता है। उत्पात की प्रक्रिती दशाओं पर निर्भर होती है। उधारण के लिए जब एथाइन, यानि एसिटिलीन, इसको गर्म कॉपर नली से गुजारा जाता है, तो ये बहुलकी करित होकर बेंजीन देता है। जब अमोनियम क्लोराइड में क्यूपरस क्लोराइड के विलियन से गुजारा जाता है, तो एथाइन का रेखिये बहुलकी करण होता है। क्या आप जानते हैं, मारको निकॉफ कनियम रूसी रसाइन वग्यानिक विलादिमीर वसी लेचिव मारको निकाफ द्वारा अठारा सो सत्तर में प्रतिपादित किया गया। कार्ब धनायन मत्यवर्ति को उपेक्षित करने वाली प्रणालिया अन्य रेजियो सेलेक्टिव प्रणालियों के मात्यम से अभिक्रिया कर सकती हैं, जो मारको निकॉफ के नियम के अनुमानों के विरिद्ध है, जैसे की मुक्त रेडिकल संकलन। इस प्रकार की अभिक्रियाएं प्रती मारको निकॉफ कहलाती हैं, क्योंकि मारको निकॉफ अभिक्रिया के ठीक विप्रीत हैलोजन कम प्रतिस्थापित कार्बन से जुड़ता है, पुना धनावेश की तरहा अधिक प्रतिस्थापित अवस्था में रेडिकल अधिक सर्व अधिक इस्थाई होता है। सारांश आईए हमने जो कुसी का है उसे संख्षेप में दोराएं। एलकीन हैड्रोकार्बनों का वो वर्ख है जिसमें केवल कार्बन और हैड्रोजन होते हैं। एलकीनों की दो अन्य विशेष्टाएं ये होती हैं कि वे असंत्रिप्त तथा ओलिफिन होते हैं। असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बनों में दोरे या तीरे आबंद होते हैं। एलकाइन, एलकीनो की तरहा असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं, जिनका सामाने सूत्र CnH2N-2 है. ये अत्यंत आइस्थाई तथा तोरिद अभिक्रियाशील होते हैं. एलकीनों तथा एलकाइनों की संकलन अभिक्रियाएं होती हैं, जो मुख्यता, इलेक्ट्रोन अनुरागी संकलन होते हैं. कार्बन कार्बन दुयाबंद के परितह प्रतिबंदित खोड़न के कारण एलकीन जयामित्ये यानि सिस्ट्रोन्स समावियफ्ता प्रतेशित करते हैं.